जय माता दी, जय माँ कामाख्या, माँ भगवती जगत जननी और परम पिता परमात्मा आप सबको सुखी रखे, स्वस्थ रखे, प्रसन्न रखे, यश दे, कीर्ति दे और मान सम्मान दे। ऐसी कामना हम दोनों महाशक्तियों से करते हैं। दिवाली पर बहुत से घरों में हमने देखा अपनी आँखों से, क्योंकि मैं जितनी भी बात आपके सामने रखता हूँ, ये प्रैक्टिकल बात रखता हूँ। पढ़ी हुई बात मैं नहीं रखता हूँ और आँखों से नहीं देखी हो तो भी आपके सामने बहुत कम रखता हूँ। प्रैक्टिकल बात, तथ्यात्मक बात, साइंटिफिक सोच के साथ में। तो दिवाली पर बहुत से मनुष्य बहुत से घरों में गणेश जी की, लक्ष्मी जी की मिट्टी की मूर्ति की पूजा करते हैं और नई मूर्ति लाते हैं हर बार, और पुरानी मूर्ति का एक तरफ रख देते हैं, उसको कोई दीवार पे रख देता है, कोई पार पे रख देता है, कोई किसी पेड़ के नीचे रख के आ जाता है, कोई डस्टबिन में डाल देता है। ऐसा भी देखा मैंने। और पुरानी मूर्ति को लोग बाग को इकट्ठा करके एक तरफ टांड में रख देते हैं, पूछते नहीं है उसको। केवल एक बार पूजन होती है, केवल दिवाली के दिन। और पुरानी मूर्ति को आप इधर उधर फेंक देते हो, रख देते हो, कई बार टूट जाती है, गल जाती है। जबकि नियम यह कहता है कि उस मूर्ति को पानी में, जल में विसर्जन करना चाहिए। तो हमने कई जगह देखा कि काली मां की मूर्ति भी होती है काली पूजा के दिन, तो उस काली मां की मूर्ति की पूजन अर्चन करते वहां तक तो ठीक, और पूजन अर्चन समाप्त हो गया, भंडारा हो गया, भोग लग गया, उसके बाद उस मूर्ति को किसी पेड़ के नीचे रख देते, किसी तिराहे पर पहुंचा देते हैं। तो इस तरीके से देवी देवताओं का अपमान होता है, उससे नकारात्मक ऊर्जा निकलने लगती है। तो न तो पेड़ के नीचे रखना चाहिए और न इधर उधर भी नहीं फेंकना चाहिए और न टांड पे रखना चाहिए, न घर में रखना चाहिए। तो आप सब लोगों से जो ये लक्ष्मी जी की, गणेश जी की मिट्टी की मूर्ति लाते हैं, और बहुत से मनुष्य श्राद्ध पक्ष में भी महालक्ष्मी पूजन करते हैं। उस समय की भी मूर्ति जो हाथी पर बैठी हुई लक्ष्मी जी होती है, उस मूर्ति को नई मूर्ति लाते, पुरानी घर के बाहर रख देते कोने में। अरे जब तक आपको थी पूजा करने की, तब तक आपने मान सम्मान किया और जब आपका स्वार्थ निकल गया तो आपने उनको रोड पे रख दिया। ऐसा नहीं करना चाहिए, इसीलिए आपको उस पूजा का फल प्राप्त नहीं होता है। तो आप सबसे जितने भी माताएँ बहनें हैं, पुरुष हैं, जो लक्ष्मी जी की मिट्टी की मूर्ति लाते हैं विशेष तौर से, उन सबसे हमारा विनम्र निवेदन है, हाथ जोड़ के विनम्र निवेदन हम कर रहे हैं कि उन मूर्तियों को जिनकी आपने साल भर तक पूजा की और अपने लिए उन मूर्तियों से कुछ मांगा भी, जो मिट्टी की मूर्ति थी, उन्हें उन्हें ऐसी ही किसी पेड़ के नीचे रख दिया आपने। यह तो उसी तरह हो गया जैसे अपने माँ बाप जब बुढ़े हो जाते तो उन्हें आश्रम भेज दिया या घर से बाहर निकाल दो। तो क्या हम अपने माँ बाप को ऐसे घर से बाहर निकाल देते हैं? हाँ, कुछ लोग निकालते हैं, सब नहीं निकालते। तो ऐसा नहीं करना चाहिए। और वो तो देवी देवता हैं, ये तो आपके जननी माँ बाप हो गए, फिर भी उनको आप नहीं निकालते तो देवी देवताओं को आप घर से इस तरीके से पूजा करके बाहर निकाल देते हो। तो ऐसा आपको बिल्कुल भी नहीं करना। पहली बात तो नियम यह है कि मिट्टी की मूर्ति की पूजा नहीं करनी चाहिए। शास्त्र में कहीं पर भी नहीं लिखा हुआ है कि मिट्टी की मूर्ति लाओ, पूजन अर्चन करो और विसर्जन कर दो। शास्त्र ये कहता है कि धातु की, ठोस धातु की मूर्ति लाना चाहिए और नौ इंच से छोटी मूर्ति की घर में पूजा करनी चाहिए बस, और हमेशा पूजा करते रहो, विसर्जन करने की आवश्यकता ही नहीं है। फिर भी यदि आप यदि मिट्टी की मूर्ति लाने की आपके यहां कोई प्रथा है, परंपरा है, परिपाटी, रीति रिवाज है, तो आप बेशक लेकर के आओ, क्योंकि परंपरा का पालन करना भी जरूरी है। तो उसके लिए एक टब में पानी ले लें, बाल्टी में पानी भरें, उसमें गंगा जल डाल दें, उसमें मूर्ति जो आपने निकाली है पिछली एक साल पुरानी, उस मूर्ति को उसमें डाल दें और दो तीन दिन, चार दिन उस मूर्ति को उस पानी में डूबे रहने दो, तो मूर्ति धीरे धीरे स्वतः पूरी उसमें घुल जाएगी। और जब मूर्ति घुल जाए तो उस बाल्टी या टब के पानी को अपने ही गमलों में डाल दो, या फिर बाहर, घर के बाहर कोई पेड़ पौधा होता है, पीपल का वृक्ष हो, वट वृक्ष हो, इमली का वृक्ष हो, कोई पार्क हो, वहां जाकर के उसको मिट्टी को डाल दो, गीली मिट्टी को। इससे, इस प्रयास से उस मूर्ति का सम्मानजनक विसर्जन भी हो जाएगा और नदी, तालाब, कुआँ, बावड़ी इनको स्वच्छ रखने में भी मदद हो जाएगी। और जो दूसरे धर्म के लोग होते हैं वो हमारे धर्म का मजाक भी बनाते हैं। जैसा मैंने क्या कहा आपसे कि हमारे माँ बाप बुढ़े हो गए तो उनने अब हमने उनको उठा करके वृद्धाश्रम भेज दिया, सेवा नहीं की, भोजन नहीं कराना, उनको पानी नहीं पिलाना, उनकी लेटरिन बाथरूम को साफ नहीं करना है। परंतु वो तो देवी देवता हैं जिनकी मूर्ति की आप पूजा करते हो। तो महालक्ष्मी के दिन लक्ष्मी का पूजन होता है, काली पूजा के दिन काली माँ की पूजा होती है, दुर्गा पूजा के दिन दुर्गा पूजा होती है। तो जगह जगह मूर्तियां रखी जाती है, पूजन अर्चन होती है, भोग भंडारा होता है, और जैसे ही सब समाप्त हो जाता है तो मूर्ति उठा के आप एक तरफ नाले के पास रख देते हो। ऐसा बिल्कुल भी आपको नहीं करना है। इससे आपके पुण्य तो नाश होता ही होता है, पाप अलग चढ़ जाता है। तो आपको जितनी भी ऐसी मूर्तियां हैं जो यदि आप लाते हो, पूजन अर्चन करते हो, तो उनको पानी में डुबाएं किसी बड़े टब में रख करके। तो इस तरीके से जो दूसरे धर्म के लोग हैं वो मजाक भी नहीं उड़ाएंगे, क्योंकि हम मूर्ति का विसर्जन करते हैं, ट्राली में रख देते हैं, फिर ट्राली को उल्टी कर देते हैं तो वो गिरती है, तो जैसे ही भड़ांग दो टुकड़े हो जाते, चार टुकड़े हो जाते गणेश जी के या देवियों के, तो इससे अपमान होता है। तो मजाक भी नहीं बनाएंगे ऐसा करने से। और हमने कई जगह देखा है, विशेष तौर से बंगाल में तो विशेष तौर से देखा है, आसाम में विशेष तौर से देखा है कि जगह जगह हर तिराहे चौराहे पर किसी भी पेड़ के नीचे मूर्तियां पड़ी हुई होती है, और वो मूर्तियां हिंदू धर्म के देवी देवताओं की होती है। तो आप मंदिर में उनको पूछते हो और उसे जो है तिराहे चौराहे पे जाके रख देते हो, तो दूसरे धर्म के लोग उनके ऊपर पेशाब भी कर देते हैं, कुत्ते पेशाब कर देते हैं, और फिर अधर्म का काम चालू हो जाता है। और कुछ लोग मूर्तियां पड़ी होने देखते हैं तो फफ्तियां भी कसते हैं दूसरे धर्म के लोग, या कुछ अपने धर्म के लोग भी कसते हैं कि अरे कैसे लोग हैं, जब जरूरत थी तब पूजन अर्चन किया, उसके बाद घर से बाहर निकाल के फेंक दिया। तो मुझे उम्मीद है आप सब लोगों से कि इस तरह का कार्य न तो खुद करें और न दूसरों को करने दें। आप उनको अवश्य बताइए कि जो भी मूर्ति है उनको पानी में डुबो करके विसर्जन करना है, या नदी में कर सकते हैं, तालाब में कर सकते हैं, यदि आपके आसपास हो तो बहता पानी हो तो उसमें डाल दीजिए, या फिर ज्यादा अच्छा है कि किसी टब में डाल दे, फिर उस पानी को किसी भी पेड़ के नीचे छोड़ दे ताकि उस वृक्ष को भी पानी मिल जाए और मिट्टी भी मिल जाती है। तो मुझे उम्मीद है पूरी पूरी आप सबसे कि इस वीडियो को आप आगे तक अवश्य फॉरवर्ड करोगे, क्योंकि हर घर घर में लक्ष्मी जी की नई मूर्ति लाई जाती है मिट्टी की, पूजन अर्चन हो गई होगी। अब पुरानी मूर्ति को बहुत से लोग तो इकट्ठा करके टांड पर पटक देते हैं, एक तरफ कबाड़ खाने में डाल देते हैं, एक साल, दो साल, तीन साल, चार साल तक एक एक करके वो बढ़ती जाती है। और घर के अंदर कबाड़ रखने का मतलब हो गया नकारात्मक ऊर्जा को बुलाना, घर के अंदर कबाड़ खाना रखने का मतलब हो गया दरिद्रता को बुलाना। घर के अंदर जो भी मूर्ति होती है उन सबकी पूजा होनी चाहिए। यदि आप पूजा नहीं करते तो उससे भी नकारात्मक ऊर्जा निकलने लगती है। इसीलिए घर के अंदर सिर्फ पंचदेव की मूर्ति लाना चाहिए, बाकी कोई भी फोटो नहीं होना चाहिए, तस्वीर नहीं होनी चाहिए, नहीं शो पीस के अंदर मूर्ति भी नहीं होनी चाहिए। बहुत से मनुष्यों को हमने देखा है कि अपने जो बेडरूम होता है, या तो बेडरूम में या फिर ड्राइंग रूम में, बैठक के रूम के अंदर बहुत सी सुंदर कलात्मक मिट्टी की मूर्तियां लेकर के आते हैं। कुछ लोग उनको गिफ्ट में दे जाते हैं, तो उनको सबको वो शो पीस के अंदर रख देते हैं। ऐसा करने से भी यदि उनकी पूजन अर्चन नहीं होती है तो उनको शो पीस में भी नहीं रखने चाहिए और मूर्ति को कभी भी गिफ्ट मत दो, क्योंकि व्यक्ति गिफ्ट लेकर के शो पीस में ही रखेगा, उनकी कोई कीमत नहीं समझेगा, उनकी इज्जत नहीं करेगा। तो मेरा सबसे विनम्र निवेदन है कि मूर्तियों को कभी भी, और विशेष तौर से मिट्टी की मूर्ति, क्ले की मूर्ति, देवी देवताओं की मूर्ति, ऐसी मूर्ति को कभी भी गिफ्ट नहीं देना है। तो मुझे उम्मीद है कि आपने गणेश जी की मूर्ति और लक्ष्मी जी की मूर्ति जो इस दिवाली पर नई लाकर के पुरानी मूर्ति को हटाया होगा, यदि आपने अभी कुछ भी नहीं किया है और पुरानी और भी रखी हुई है तो उन सब मूर्तियों को भाई दूज के दिन एक बड़े टब के अंदर पानी भर करके उन सबको विसर्जन कर दें, उसमें डुबो दें, दो तीन दिन तक पटक रखें। जब मूर्तियां सब पूरी तरीके से गल जाएगी तब उस पानी को और उस मिट्टी को गमलों में डाल दें या फिर किसी पेड़ के अंदर विसर्जन कर दें। जय माता दी, जय मां कामाख्या।
देवराधा ट्रस्ट, सत्यवाणी चैनल से आप हिंदू धर्म के धार्मिक, आध्यात्मिक ज्ञान को सुन रहे हैं। मेरी इस अपील विनम्र निवेदन है कि इसको अपनी ज़िंदगी में अवश्य उतारें ताकि आप भी सुखी रह सकें और दूसरों को भी सुख दे सकें। दूसरों को भी इस मामले में अवश्य बताने की कृपा करें ताकि ये हिंदू सनातन धर्म की जो संस्कार, संस्कृति, परंपरा, परिपाटी, रीति रिवाज, मान्यता, प्रथा, ये जीवित रहे, अन्यथा कि धीरे धीरे चरमरा रही है, मर रही है। तो एक समय के बाद आपके जीवन में फिर कष्ट की प्राप्ति होना चालू हो जाएगी। जय माता दी, जय माँ कामाख्या। त्रीम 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 होम होम स्त्रीम स्त्रीम कामाख्या प्रसिद्ध प्रसिद्ध त्रीम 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 होम होम स्त्रीम स्त्रीम।